नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। झारखंड चुनाव से बड़ी खबर आ रही है। जी हां, कोडरमा से rjd के प्रत्याशी subhashyadav का नामांकन रद्द हो गया है। अब subhashyadav विधानसभा का चुनाव कोडरमा से नहीं लड़ पाएंगे। आपको पता है कि ये वही subhashyadav हैं जो lalu yadav के बेहद करीबी हैं और चतरा से लोकसभा चुनाव लड़े थे और उसको लेकर कांग्रेस के साथ rjd का घमासान हुआ था, महागठबंधन में घमासान मचा था। हालांकि वो चुनाव नहीं जीत पाए। इस बार वो कोडरमा से चुनाव लड़ना चाहते थे, उन्होंने अपना पर्चा भी दाखिल कर दिया था, लेकिन उनका नामांकन खारिज हो गया है क्योंकि वो झारखंड के मतदाता सूची में उनका नाम नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि लोकसभा चुनाव में कोई भी भारतीय चुनाव लड़ सकता है, कहीं से भी लड़ सकता है, लेकिन विधानसभा का चुनाव हो तो राज्य के मतदाता सूची में कहीं ना कहीं आपका नाम होना जरूरी है। तो subhashyadav का झारखंड के मतदाता सूची में नाम है नहीं, वो bihar के वासी हैं, bihar के मतदाता सूची में उनका नाम है, इसलिए इसी को आधार बनाकर उनका नामांकन पर्चा खारिज हो गया है। तो बहुत बड़ी खबर आ रही है कि झारखंड के कोडरमा से lalu yadav के बेहद करीबी subhashyadav विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। अब उनकी जगह पर rjd की तरफ से Amitabh Kumar का नामांकन आज कराया गया है। Amitabh Kumar ने अपना पर्चा दाखिल कर दिया है, यानी subhashyadav की जगह अब Amitabh Kumar कोडरमा विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे। तो आपको फिर से बता दूं कि एक बड़ी खबर है, lalu yadav के बेहद करीबी subhashyadav का नामांकन पर्चा रद्द हो गया है। वो कोडरमा से विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन झारखंड राज्य के मतदाता सूची में उनका नाम नहीं होने की वजह से उनका ये नामांकन पर्चा खारिज हुआ है। सवाल ये भी उठ रहा था कि आखिर ये गलती कैसे हुई, तो ये गलती नहीं थी, ये सच्चाई है कि उनका नम-, उनका जो नाम है bihar के मतदाता सूची में है, झारखंड में वो रहते नहीं हैं, वहाँ के मतदाता सूची में उनका नाम नहीं है और एक झटके में अचानक वहाँ के मतदाता सूची में उनका नाम दर्ज कराया भी नहीं जा सकता था। तो इस तरह की चूक थी जिसकी वजह से उनको मैदान से बिना लड़ाई के बाहर होना पड़ा है। तो ये बड़ी खबर है और बड़ा झटका है subhashyadav के लिए, lalu yadav के लिए। अब subhashyadav की जगह Amitabh Kumar कोडरमा से rjd के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर दिया है। आपको ये खबर सही लगे, आपको ये खबर अच्छी लगे तो इस वीडियो को दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। हम लगातार झारखंड चुनाव से संबंधित खबरें आपके लिए लेकर आते रहेंगे। सहयोग समर्थन के लिए बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।